हेलो दोस्तो आपका स्वागत है हमारी यूटूब चैनल इस्पोर्स टीम पर हेलो दोस्तो हम आज बात कर रहे हैं ऐसे सक्सका जो देश नहीं दुनिया में भी अपना नाम कमाया हम आज उन किर्केटर का बात कर रहे हैं जिनका नाम महेंदर सिंग धोनी है इनका जन्म राची जहारकंड में हुआ था इनकी स्कूली सिच्छा डी ये भी जोहर बिद्या मंदीर जहारकंड सकी इनके पीता का नाम पान सिंग दोनी था और माता का नाम देव की देवी था इनके एक भाई थे जिनका नाम नैंजर सिंग धोनी था और इनके बहन का नाम जैन्ति गुपता था हम ऐसे किर्केटर का बात कर रहे हैं जिनोंने टीम इंडिया को तीनों फारमेट के टेस्ट ओडिया और टी ट्वन्टी में चेंपियन बनाया इनोंने चेंपियन कॉमन वेल्थ बैंक सिरीज इतना ही नहीं इनोंने आस्टेलिया को आस्टेलिया में राया और न्यूजिलेंड को न्यूजिलेंड में और आस्टेलिया को फोर जीरो टेस्ट सिरीज में राया और बार्डर गवास को ट्रॉफी पर कपजा जमाया तब दोनी तीन आईपियर ट्रॉफी लीग और आईपियर चेंपियन लीग और अन्य सीरिज भी जीता है दोनी की बिकेट केपिंग में इतना इतनी तेजी थी कि वह बिना देखे रन आउट कर सकते थे और ऐसा करनामा नों ने बहुत किया दोनी इतना ही नहीं देश दुनिया को भी बताया कि बिना दिमाग की किरिकेट खेला जा सकता है दोनी को बच्पन में किरिकेट से ज़्यादा फुटबाल और बैटमिंटन खेलना पसंद था किकेट भी खेलते थे पर बहुत कम धोनी बाद में डिस्टिक्ट टीम से खेलने लगे धोनी का बिकेट कीपिंग देखकर एक कलब ने उन्हें चून लिया फिर कुछ समय बाद छक को चौके का परसाथ करने लगे धोनी स्कूल और टूनामेंट में चौके चौके का परसाथ करने लगे जिस कलब ने धोनी को रखा था उस कलब की ओर से धोनी ने किकेट खेला था धोनी को सन 1997 में अंडर सिस्टिन टीम में चून लिया गया जहां धोनी ने अच्छी परभामिश दी कुछ समय बाद धोनी टीटी का एक्जाम दिये और उनका सिलेक्शन हो गया साल 2001 में साउथ रेलबे खड़कपूर से धोनी ने अपना जौब चालू कर दी साल 2001 में धोनी ने सचीन तेनलुकर से मिले धोनी और सचीन की टीम आमने सामने थी धोनी इस टीम के हिस्ता नहीं थे धोनी ने अपनी टीम को पानी पिडाने गए और सचीन ने बोला मुझे पानी मिलेगा धोनी ने उन्हें पानी दे दिया डेलबे के काम के साथ-साथ रड़जी में खेलते थे उनका प्रवामिश उतना अच्छा नहीं रहा दोनी ने साल दोजार दो तीन में इंडिया और पाकिस्तान के बीच अपनी गल्फरेंट प्यांका से मिले साल दोजार चार में जब दोनी का सिलेक्षन हुआ उचीज दोरान प्यांका का देहांत हो गया एक चुली प्यांका का देहान का एक रोड एक्सिडेंट में हुआ था भाईयो धोनी कुछ समय बाद किरिकेट को ज्यादा समझने लगे धोनी का सिलेक्षन साल 2004 बैंगराजिस के खिलाप मैच में हुआ था जहां धोनी की डेबियू उतनी अच्छी नहीं रही उस समय धोनी 0 रन पर रन आउट हो गए उस सिलेक्ष के दोराण धोनी का बल्ला नहीं चला और धोनी को कुछ समय बाद पाकिस्तान की खिलाप मौका मिला तब भारत के कप्तान सौरो गागुली हुआ करते थे गागुली ने सोचा धोनी को अच्छा मौका नहीं मिला तब धोनी को दूसरे मैच में गागुली ने नंबर 3 पर बेचा और धोनी आते ही तबाड तोल बैटिंग की तब लगा कि इंडिया को बहुत अच्छा विकेट कीपर बलेबाज मिलने वाला है धोनी ने उस मैच में 123 गेंद पर 148 रन बनाए धोनी के नाम पर 123 गेंद पर 148 रन बनाने का रिकाट आज भी है धोनी साल 2005 में स्री लंका के खिलाप ऐसे 183 रन बनाए जो वंडे केडियर का उनका बेस्ट स्कोर है तब उस समय धोनी का टीम में जगा पकी हो गई कुछ समय बाद कुछ समय बाद धोनी को 2007 में T20 वर्ल्ड कप का कप्तान बना दिया गया जब धोनी मैच खिलने गए तब उस समय की टीम इंडिया टीम आश्टलिया साउथ रपिका नियूजिलेंड इंगलेंड सिनंका को बहुत बूरी तरह से हराया साउथ रपिका में T20 वर्ल्ड कप खिलने गए दोनी की टीम बहुत अच्छी प्रवामिस दी और साल 2007 में T20 वर्ल्ड कप दोनी अपनी कप्तानी में जिते और एक इतियास बनाए लास्ट फाइनल मैच पाकिस्तान के खिलाप हुआ था जो इंडिया ने मकूभी खिला और जीता भी दोनी की अच्छी कप्तानी देखते हुए उनको फिर कुछ समय बाद वन डे टीम का कप्तानी बना दिया गया जहां दोनी ने साल 2011 में टीम इंडिया को 28 साल बाद वर्ल्ड कप जीत दिलाए साल 2013 में चेंपियन ट्रफिय इंगलेंट के खिला फाइनल में जीत के टीम इंडिया का नाम और उपर किया जब भी दोनी के कप्तानी के जिक्र होगा तब साल 2011 का वर्ल्ड कप के जरूर जिक्र होगा भाईयो क्योंकि 144 रन पर तीन विकेट गिनने के बाद इवराज सिंग तीसरी नंबर पाते थे पर दोनी ने मना कर दिया और खुद बल्लेवाजी करने आ गये दोनी ने उस मैश में 78 बाल पर 37 बिरन बनायते और टीम इंडिया को 28 साल बाद वर्ल्ड कप जीत दिलाए अब बताते हैं कि आपको दोस्तों धोनी और साची के बारे में धोनी के पिता और साची के पिता एक ही कमपनी में काम करते थे और काफी अच्छी दोस्ती थी उन दोनों में दोनी और साची एक साथी स्कूल में पढ़ते थे, पर संबंद उतनी अच्छी नहीं थी, उन सब में साची की मुलाकात ताज होटल कोलकाता से हुई थी, कुछ समय बाद दोनी ने साची की दोस्त से उनका नमबर ले ली, और दोनी ने उनको मैसेज की, और साची हेरान दा गई, साची ने सजा कि टीम इंडिया के कप्तान ने मुझे मैसेज किया फिर साची और दोनी की बात होने लगा और फिर एक दूसरे से प्यार करने लगे फिर कुछ समय बाद दोनी ने साच्छी से 3 जुलाई 2010 को सगाई की और फिर कुछ समय बाद साधी भी कर ली कुछ समय बाद 6 फरवाई 2015 को साच्छी दोनी ने जीवा दोनी को जन्म दिया तो उस समय MS दोनी नहीं थे तब उस समय दोनी आस्ट्रेलिया में वर्ल्ड कप खेलने चल गए थे दोनी का आखरी मैच नियुजिलेंड के खिलाब 20 कप सेमी फाइनल में था जहां दोनी ने माटी गप्टी के गेत पर रन आउट हो गए और टीम इंडिया का 2019 का वर्ल्ड कप जितने का सपना तूट गया कुछ समय पाद दोनी ने 15 अगस 2020 को की रिकेट को अलविदा कर दिया और अब भी IPL खेलते हैं दोनी अपनी कप्तानी में टीम इंडिया को 200 ODI में से 110 ODI जिता जित दिलाएं और टीम इंडिया को अपने कप्तानी में नंबर वन और टेस्ट में नंबर वन बनाएं दोनी ने अन्यक साट्स लगाए जैसे हेलिकाप्टर साट और अन्य साट्स लगाए दोनी 37 सभाव के कप्तान थे दोनी इस्टम के पीछे टीम इंडिया की तरफ से सबसे जादा इस्टम बेक और केच लिए जो आज भी रिकॉर्ड है चले दोस्तो धन्यवाद